क्या आपने कभी ये सोचा था कि आगे आने वाले future में हमें flying cars जो की ओर सकती होंगी या उस जैसी दूसरी technology देखने को मिलेगी पर भले ही आज भी flying cars को आसमान में देखना हमारे लिए एक सपना ही है लेकिन फिर भी आज से कई दशकों पहले दुनिया में कुछ ऐसे invention हुए तो जो वक्त के हिसाब से कहीं आगे थे तो इस वीडियो में हम बात करेंगे उन्ही कुछ inventions की जो काफी advance थे अपने वक्त के हिसाब से आसमान में उड़ना हमेशा सही इंसानों का एक सपना रहा है जिसके लिए वक्त के साथ साथ लोगों ने अलग-अलग तरह की कोशिशे करी लेकिन साल 1955 में US Army ने एक aircraft launch गया था जो की उड़ भी सकता था इस aircraft को US Army ने Hiller helicopter नाम की helicopter manufacturing company के साथ मिलकर बनाया था इसलिए इस aircraft को अपना नाम मिला Hiller VZ1 Pony इस aircraft को US Army ने अपनी military facility को और भी ज्यादा advance करने के लिए बनवाया था वो भी 1950s के टाइम पर जब लोगों के पास कार होना भी एक काफी बड़ी बात थी ये aircraft actually में एक ही इनसान की flight के लिए design किया गया था जो कि military personnel को एक जगह से दूसरी जगह patrolling के काम आता था जिसको इस तरह design किया गया था कि इसके नीचे एक rotating fan लगा था Hiller helicopter ने इस aircraft के तीन model design किये थे अब सभी लोगों ने airport, offices और metro station जैसी जगहाओं पे वेंडिंग मशीन तो ज़रूर देखी या use करी होगी और काफी business के लिए भी ये वेंडिंग मशीन काफी ज्यादा profitable investment साबित हुआ है पर भले ही ये वेंडिंग मशीन आपको एक modern technology लगे पर दुनिया की पहली वेंडिंग मशीन का invention लगबग 2000 साल पहले ancient Greece में हुआ था यहां लगबग 50 AD में Greece के famous mathematician और inventor hero ने जब अपने शहर में मौझूद temples में ये परिशानी देखी लोग temple में मौझूद holly water में से ज्यादा पानी ले रहे हैं जितना उन्होंने पैसा दिया था उससे इस परिशानी का समाधान निकालने के लिए hero ने एक coin operated vending machine invent करी जिसमें coin डालने पर पानी निकलता था और ये vending machine balanced liver mechanism पर चलती थी यानि जितना coin का weight होता था उसी हिसाब से उसमें से पानी निकलता था लेकिन finally 1867 में जाकर Simon Denholm में hero से inspiration लेकर दुनिया की पहली automatic vending machine invent करी जो stamp paper dispense करती थी जब भी कोई electric car का नाम लेता है तो सभी को सिर्फ एक ही नाम याद आता है Tesla Motors पर भले ही electric car हमें एक modern invention लगे पर आज से लगबख 100-100 साल पहले लगबख 1881 में Thomas Parker ने दुनिया की पहली electric car invent करी थी जिसको बनाने के लिए Thomas ने lead acid battery और dynamos का इस्तमाल किया था पर क्यूंकि उस time पर इन electric vehicle की top speed काफी कम और maintenance cost काफी ज्यादा होती थी इसी वज़ा से उस time पर electric vehicle कभी भी successful नहीं हो पाई आप सभी लोगों ने दुबई में पानी में चलाने वाली car को drive करते जरूर देखा होगा पर भले ही ये famous पानी में चलाने वाली Ferrari आपको car लगे पर actually में ये तो सिर्फ एक car के shape में boat ही है लेकिन आज से लगबग 62 साल पहले air 1961 में West Germany में Amphi car model 770 launch होई थी और भले ही ये car 1960s की हो पर ये car इतनी advance ही कि ये road के साथ साथ पानी में भी चल सकती थी जो इसे बनाती है इस list की उन cars में से एक जो अपने time के हिसाब से कहीं आगे थी दुनिया में अब तक हजारों से ज़्यादा लोगों ने एक UFO देखने की बात करी है और YouTube चैनल से लेकर ये newspaper आर्टिकल तक UFOs हमेशा से ही एक mysterious चीज है जिसमें काफी लोगों का interest रहता है पर 1958 में US military के एक secret project के लिए Avro Canada नाप की company ने Avrocar VZ9 नाम की उलने वाली flying saucer invent करी थी और US military इस flying saucers को अपनी आर्मी में helicopters को replace करके इस्तिमाल करना चाहती थी और इस secret mission का नाम US military ने project भवाय रखा था लेकिन इस flying saucer के low performance की वज़े से इस project को cancel कर दिया गया भले ही आज की modern airline में हम कम leg space की वज़े से परेशान रहते हों या फिर आज भी कुछ airlines अपने passengers को साफ toilet तक नहीं provide कर पा रही है और आज से लगभग 60 साल पहले US Air Force ने अपने secret black project के दोरान साल 1966 में Lockheads SR-71 aircraft invent किया था ये jet aircraft आज तक दुनिया का सबसे fastest aircraft है योकि 3540 km per hour की top speed से ऊड़ सकता है यानि अपनी top speed पर आप इस jet से सिर्फ 45 मिनट में इंडिया से दोबई जितना distance तक cover कर सकते हैं आज की modern lifestyle में हम electricity के बिना अपनी life सोच तक नहीं सकते यहां तक इतनी तेजी से बढ़ते हुए इस smart और technological world में electricity सबसे ज्यादा important चीज है पर electricity का invention mid 1700 के time पर ही हुआ था electricity के invention से पहले लोग सिर्फ candles, oil, lamps और दूसरी fire की चीज़ों का इस्तिमाल करते थे अपनी जरूरते पूरी करने के लिए लेकिन हाली में कुछ archaeologists ने एराक से कुछ artifact डोन निकाले जिसमें से एक ceramic pot, एक copper tube और एक iron rod शामिल था जिसके बाद इन artifacts पर काफी research के बाद scientists इस conclusion पर पहुँचे है कि यह artifact कुछ और नहीं बलकि एक ancient battery है जिसका नाम researchers ने बगदाद battery रखा और तो और यह battery रगबग 2000 साल पुरानी थी जिसमें अगर light acid यानि अगर vinegar डाला जाए तो यह jar 1.1 volt तक current produce करती है अब सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि 2000 साल पहले आखिरकाल ancient civilizations batteries को किस इस्तमाल में लेती थी तो आपको यह video कैसी लेगी comment section में अपनी राय जरूर दीजेगा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like, channel को subscribe और bell icon दबाना बिलकुल भी न भूलिएगा